अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड dj voice channel में वेलकम है आप सब लोगों का। फ्रेंड, ताज़ा तरीन और इम्पोर्टेंट अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, जो कि uk हुकूमत 20 साल इमिग्रेशन लॉ सिस्टम को लेकर तनकीद का निशाना। बड़ी और ताज़ा तरीन अपडेट ख़ास तौर पर immigrants के लिए एक बहुत ही बड़ी और गुड न्यूज़ निकल कर सामने आई है। इंपॉर्टेंट अपडेट है, आप लोगों से रिक्वेस्ट हमेशा की तरह यही है कि वीडियो को तफसील से और आखिर तक देखिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में दिए गए बेल के ऑप्शन को प्रेस करके ऑल कर दीजिएगा। बढ़ते हैं ताज़ा तरीन अपडेट की जानिब। तो फ्रेंड, अपडेट कुछ यूँ है कि इस टाइम पर गवर्नमेंट काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ का निशाना है और अपोजिशन पार्टीज़ और दीगर इंसानी हकूक़ की तंजीमें और जो कि अहम अदारे हैं, बड़े अदारे हैं, उनकी जानिब से गवर्नमेंट को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि ये जो बीस साल इमिग्रेशन लॉ है इसको लेकर उनकी जानिब से तनकीद की जा रही है और कहा जा रहा है कि इस कानून को जल्द अज़ जल्द ख़त्म करना चाहिए और इस कानून को लेकर इस कानून को जो कि 10 से 14 साल के अरसे में रखना चाहिए, क्योंकि बड़ी तादाद में जो कि इंग्लैंड में जो शॉर्टेज बढ़ती जा रही है ब्रेग्ज़िट के बाद के असरात और जो वबा चली थी उसके बाद जो कि अब बड़ी कंपनीज़ उनके हेड ऑफिस यूरोपियन ममालिक में जो कि जा रही हैं और इसके साथ साथ कुछ ऐसी कंपनीज़ वगैरह हैं जो कि uk से ख़त्म होती चली जा रही हैं सिर्फ़ और सिर्फ वर्कर्स की शॉर्टेज की वजह से। तो वर्कर्स की शॉर्टेज को पूरा करने के लिए हमें सिर्फ़ और सिर्फ यूरोपीय यूनियन के नक्शा कदम पर चलना होगा, यानी कि जो यूरोप में कवानीन बनाए गए हैं जो कि इमिग्रेशन वगैरह वहाँ पर ओपन होती है और immigrants को लेकर जो कि उनकी जानिब से लीगल स्टेटस दिए जाते हैं ताकि अपनी अफरादी कुव्वत को पूरा किया जा सके। तो हमें भी काफ़ी अरसे से काफ़ी अरसा हो चुका है अमनेस्टी ओपन किए हुए, तो हमें भी अपने ममालिक में अमनेस्टी को ओपन करना चाहिए या तो फिर हमें उन immigrants को लीगल स्टेटस देना चाहिए जिनको uk में रहते हुए 10 से 12 साल का अरसा हो चुका है, तो उनके लिए जो ये 20 साल कानून है इसको ख़त्म करना चाहिए। इस कानून को हमें जो कि 10 से 14 साल के अरसे में रख कर जो इतनी बड़ी तादाद में 2 मिलियन से ऊपर भी जा चुके हैं immigrants की तादाद, ताकि उसकी तादाद में कमी हो और इमिग्रेंट से फ़ायदा उठाएं और अफरादी कुव्वत डिफरेंट सेक्टर्स में हम भी डिस्ट्रीब्यूट करें। तो फ्रेंड, ये एक अहम ऐलान जो कि गुड न्यूज़ निकल कर सामने आ रही है, ख़ास तौर पर इंग्लैंड में 20 साल इमिग्रेशन लॉ को लेकर खासी तनकीद की जा रही है। अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में हुकूमत क्या करती है। बहरहाल अब इस कानून के पीछे काफ़ी ज़्यादा जमातें और इसके साथ साथ बड़े अदारे पड़ गए हैं। अब हो सकता है कि ये कानून बहुत जल्द ख़त्म हो जाए, या तो हुकूमत ये ख़त्म हो जाएगी, इलेक्शन आ जाएंगे, या फिर ये कानून बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगा। तो फ्रेंड, ये एक ताज़ा तरीन और इम्पोर्टेंट अपडेट बीस साल इमिग्रेशन लॉ के हवाले से निकल कर सामने आई है। इसके साथ साथ इटली यूरोप की जानिब से चंद इंपॉर्टेंट अपडेट वो भी आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो फ्रेंड, जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि अपनी गुज़िश्ता वीडियो में भी आप लोगों के साथ शेयर किया गया था कि इटली की हुकूमत 18 अप्रैल को परमेसो दी सजोर्नो प्रोतासियोने स्पेशाले से मुतलिक कोई फ़ैसला करेगी। तो फ्रेंड, अभी तक हुकूमत की जानिब से कोई हतमी फ़ैसला तो नहीं लिया गया, जबकि अतालवी पार्लियामेंट में इससे मुतलिक वोटिंग का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। तो फ्रेंड, ख्याल रहे कि मत्तियो सल्वीनी लीगा पार्टी की जानिब से भी अब पार्लियामेंट में परमेसो दी सजोर्नो प्रोतासियोने स्पेशाले को ख़त्म करने के हवाले से बिल पेश कर दिया गया है कि इस सजोर्नो को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया जाए, जबकि अतालवी वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी की जानिब से भी पहले ही इस स्पेशल प्रोटेक्शन की सजोर्नो स्टेटस को ख़त्म करने का कहा गया था। तो फ्रेंड, वाज़ेह रहे कि फौरी तौर पर तो अभी तक इस स्पेशल प्रोटेक्शन वाली सजोर्नो को ख़त्म करने से मुतलिक कोई भी चीज़ों को, कवानीन को शामिल नहीं किया गया है। और जैसा कि आपको मालूम है कि ये सजोर्नो इटली में दो साल के लिए जारी की जाती थी, लेकिन इससे भी पहले आपके लिए ये जानना ज़रूरी है और आपको शायद ये मालूम भी हो कि ये स्पेशल प्रोटेक्शन का स्टेटस उनको दिया जाता था जिनके सियासी पनाह के केस होते हैं, उनको रिजेक्ट हो जाते हैं और ऐसे अफराद फिर एप्लीकेशन देते हैं कि अगर हम अपने मुल्क में जाते हैं तो वहाँ हमें तशद्दुद का निशाना बनाया जा सकता है या फिर जान हमारी जा सकती है, जान ख़तरे में आ सकती है, जिसकी वजह से उनको इटली से डिपोर्ट नहीं किया जाता। बल्कि इस प्रोतासियोने स्पेशाले की सजोर्नो को जो कि दो साल के लिए दी जाती है, जिसको वो काम वाली नॉर्मल सजोर्नो में तब्दील करवा सकते हैं। लेकिन अब जो बिल पार्लियामेंट में पेश हुआ है और जिस पर वोटिंग भी करवाई जा रही है और ये जो बताया गया है कि इस हफ्ते में हुकूमत इस बिल को मंजूर कर सकती है, जबकि ये भी बताया जा रहा है कि इसके बाद फिर जो इटली में ये प्रोटेक्शन वाली स्पेशल प्रोटेक्शन वाली सजोर्नो आसानी से मिल जाती थी, इसमें बहुत ज़्यादा कवानीन में सख्ती कर दी जाएगी और बहुत ही कम तादाद में प्रोतासियोने स्पेशाले की सजोर्नो लोगों को दी जाएगी और वो भी सिर्फ उन immigrants को दी जाएगी जो कि हुकूमत को मुतमईन कर सकेंगे कि वाकई में ही इनको इनके मुल्क में ख़तरा है। फ्रेंड, इसके अलावा बहुत ही अहम और ख़ास चीज़ और बड़ी अहम पेशरफ्त होने जा रही है प्रोतेसियोने स्पेशाले सजोर्नो में। उसके मुताबिक पहले ये जो सजोर्नो दो साल की मिलती थी, लेकिन अब पाकिस्तानियों समेत दीगर गैर मुल्कियों को ये सिर्फ छः माह के लिए ही जारी की जाएगी और छः माह ख़त्म होने के बाद इन तारकीन वतन को इटली हुकूमत डिपोर्ट भी कर सकेगी, क्योंकि इस हवाले से जो नया डिक्रेतो नया कानून बनाया जा रहा है उसमें ऐसा बताया गया है। जबकि फ्रेंड पीडी जमात की जानिब से उनकी जानिब से बड़ा बयान आया है, जिसमें पीडी जमात का कहना है कि अतालवी हुकूमत गैर मुल्कियों के लिए ये जो सख्त इकदाम करने जा रही है ये अतालवी और इंसानी हकूक़ के ख़िलाफ़ हैं। जबकि पीडी का कहना है कि इस तरह के सख्त कवानीन पर हम पार्लियामेंट में भी मुकाबला करेंगे।
जबकि इटली की आइनी अदालत में भी पेश किया जाएगा, जबकि एहतजाज का भी पीडी जमात की जानिब से कहा गया है। तो फ्रेंड, ये कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें जो कि परमेसो दी सोजोर्नो प्रोतासियोने स्पेशाले को लेकर अभी तक की सामने आई हैं। काफ़ी भाई इस चीज़ को लेकर परेशान हैं और वो इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा सवालात वगैरह पूछते हैं। उम्मीद करते हैं आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सवालात जो कि क्लियर हो चुके होंगे। हमारी इस वीडियो में मज़ीद अगर किसी का कोई सवाल हुआ तो वो हमें कमेंट करके भी ज़रूर पूछ सकता है। इसके अलावा आप लोगों के साथ ताज़ा तरीन और इम्पोर्टेंट अपडेट शेयर करते हैं जो कि अब कार्ता दी सजोरनों की हैसियत किन की ख़त्म हुई है और कस्तूरों की जानिब से जो डेडलाइन दी गई है उससे मुतलिक न्यू अपडेट देख लेते हैं। तो फ्रेंड, इटली में जो सजोरनो मिलती है जिसकी कोई भी मुद्दत नहीं होती, जिसको पहले कार्ता दी सजोरनो और बाद में परमेसो दी सजोरनो लोंगो परियोदो का नाम दे दिया गया और इस सजोरनो पर कोई डेट या फिर लिमिट नहीं लिखी होती है। और 2021 दिसंबर में यूरोपीय यूनियन के कानून के तहत तमाम जो यूरोपीय ममालिक हैं वो अब एक किस्म के कार्ड को जारी करने वाले हैं और इसकी मुद्दत 10 साल की रखी जाएगी, जिसकी वजह से जो लिमिताता सजोरनो हैं उनकी हैसियत नहीं रहेगी, यानी कि ये सजोरनो जिन लोगों के पास हैं वो वैलिड नहीं रहेंगी। अब काफ़ी फ्रेंड्स के माइंड में ये भी आएगा कि ये तो हमें फॉर एवर के लिए मिलती है तो फिर इसकी हैसियत क्यों नहीं हो रहेगी। तो फ्रेंड वाज़ेह रहे कि अगर आपके पास ये सजोरनो है तो ये फॉर एवर के लिए ही है, लेकिन जो कार्ड आपके पास है चूँकि वो तब्दील हो गया है, जो कि वो पुराना कार्ड फॉर एवर के लिए तस्लीम नहीं किया जाएगा। तो फ्रेंड आप लोगों को बताते चलें कि कि पोलिजिया स्तातो की जानिब से वाज़ेह तौर पर अब बता दिया गया है कि आपके पास तीन अगस्त 2023 तक का वक्त है, आप अपनी पुरानी कार्ड वाली सजोरनों को जल्द अज़ जल्द नई कार्ड में तब्दील करवा कर वापस जिस पर 10 साल की डेट मेंशन होगी असल में वो होगी। तो फ्रेंड अब इसका असरात तीन किस्म के लोगों पर होगा, जिन्होंने 10 साल होने के बाद भी इसको तब्दील नहीं करवाया उनको तब्दील करवानी पड़ेगी तीन अगस्त 2023 से पहले पहले, जबकि जो यूरोपीय फैमिली मेंबर हैं जिनको अपने शोहर या फिर बीवी की बुनियाद पर कागज़ वाली सजोरनो मिली है तो उसको भी आपने तीन अगस्त 2023 से पहले नई कार्ड वाली सजोरनो में तब्दील करवाना होगा।